इसके साथ इसमरा चौधरी ने 33 पंचायती राजसंस्थाओं के परतिनीधियों से धरातल पर काम करने का आदेश दिया और गैर जिम्मेदाराना कारे करने वाले परतिनीधियों पर कारेवाई की चेताबनी भी दिया SAC CZL Tier 1 का परिणाम हुआ जारी वैसे उमिदार जो इस साल SAC CZL भरती परिक्षा में शामिल हुए थे उनके लिए अच्छी खबर है आपको बता दे कि SAC ने Combined Graduate Level Tier 1 परिक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया है जो भी अभ्यरती इस परिक्षा में शामिल हुए थे वो अपना रिजल्ट SAC के Official Website sac.nic.in पर जाकर चेक कर सकते हैं आपको बता दे कि इस परिक्षा में जो शात्र पास होंगे वहीं उमिदवार Tier 2 परिक्षा में शामिल हो पाएंगे SAC CGL 2020 के परिक्षा पैटर्ण के अनुसार Tier 2 में कम्प्यूटर आधारित ओनलाइन मोड में परिक्षा आयोजीत की जाएगी यह परिक्षा पहली परिक्षा से थोड़ी मुश्किल होगी इसमें qualitative ability, statistics, general studies और अंगरीजी से प्रशन पूछे जाएंगे विहार के सबसे बड़े railway station पर एक्जेक्जीट है